जयपुर पुलिस की हरमाडा थाने की टीम ने एक अंतर्राज्यीय नकबजन गैंग का भंडाफोड़ करते हुए 50 लाख की नकबजनी की वारदात का खुलासा किया है। पुलिस ने इस गिरोह के चार सदस्यों को गिरफ्तार किया है और इनके कब्जे से दो अवैध देशी कट्टे भी बरामद किए हैं। अभियुक्तों को कानपुर, उत्तर प्रदेश से गिरफ्तार किया है, जहां पुलिस ने करीब 600 किलोमीटर का पीछा किया। पुलिस ने अभियुक्तों के कब्जे से दो अवैध देशी कट्टे भी बरामद किए हैं। हरमाडा थाना प्रभारी दिलीप खडाव के नेतृत्व में विशेष टीम गठित की गई, जिसने नकबजनी के सुरागों की खोज की। चार S colony new Loha Mandi road पर हुई नकबजनी की बड़ी वारदात के बाद टीम ने CCTV फुटेज की जांच की और अभियुक्तों का रूट तैयार किया। मुख्य अभियुक्त सुदेश सचान ने जेल से छूटने के बाद जयपुर में किराए के मकान लेकर नकबजनी की वारदातें शुरू की है। ये लोग बंद मकानों की रैकी कर दिन में गूगल लोकेशन शेयर करते और रात में ताले तोड़कर चोरी करते थे। चोरी के माल को यूपी में बेचकर वापस आ जाते थे। पुलिस उपायुक्त जयपुर पश्चिम अमित कुमार ने बताया कि अभियुक्तों से गहन पूछताछ की जा रही है। जयपुर में हुई वारदातों के संबंध में जांच की जा रही है।